महेंद्र सिंह धोनी फैंस को लगा है तगड़ा झटका, अगर ऐसा किया तो लेना होगा IPL से रिटायरमेंट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का एसके स्पोर्ट के करो नई वीडियो में। तो दोस्तों क्या है पूरी खबर बताएंगे सब कुछ इस वीडियो में, लेकिन अगर आप भी हैं महेंद्र सिंह धोनी के फैन तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर हैं पहली बार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के खबर में बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आज की आप पूरी अपडेट। दोस्तों यूएई और साउथ अफ्रीका में नई टी का आगाज होने वाला है, जिसमें से IPL फ्रेंचाइजी ने अपनी टीमें बनाई हैं। इन्हीं टीमों में से एक जोहान्सबर्ग सुपर किंग टीम है। जी हां, आप बिल्कुल सही समझे हैं, यह team Chennai super king team की फ्रेंचाइजी ने खरीदी है, जिसके लिए faf du plessis जैसे स्टार खिलाड़ी खेलते हुए नजर आएंगे। इसी बीच कयास लगाए जा रहे हैं कि चेन्नई सुपर किंग टीम के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी जोहान्सबर्ग टीम के मेंटर की भूमिका निभाते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन अब मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बीसीसीआई ने इस मुद्दे पर अपना रुख साफ कर दिया है। दरअसल मीडिया रिपोर्ट के अनुसार सामने खबरें आई हैं कि महेंद्र सिंह धोनी मेंटर के तौर पर जोहान्सबर्ग टीम के साथ जुड़ सकते हैं, तो उन्हें IPL से अपना नाता तोड़ना होगा। रिपोर्ट्स के अनुसार बीसीसीआई के एक अधिकारी ने बातचीत करते हुए अपने बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है और साफ कर दिया है कि अगर कोई भी इंडियन प्लेयर विदेशी लीग में हिस्सा लेता है तो उसे बीसीसीआई से पूरी तरह से अपने नाते खत्म करने होंगे। विदेशी लीग में तब तक हिस्सा नहीं ले सकते हैं जब तक कि वह सभी फॉर्मेट से पूरी तरह से संन्यास नहीं ले लेंगे। अगर कोई भी खिलाड़ी विदेशी लीग में हिस्सा लेना चाहता है तो उसे बीसीसीआई के साथ सभी संबंधों को तोड़ना होगा। दोस्तों इसी बीच बीसीसीआई अधिकारी ने महेंद्र सिंह धोनी जैसे खिलाड़ियों के विदेशी लीग में मेंटर की भूमिका निभाने पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं, जिसका जवाब देते हुए उन्होंने आगे साफ शब्दों में अपनी बातों को रखा है और सभी खिलाड़ियों को सख्त हिदायत दी है कि IPL में सीएसके के लिए नहीं खेल सकेंगे और उन्हें IPL से भी रिटायरमेंट लेना पड़ सकता है। दोस्तों हम आपको बता दें कि बीसीसीआई भारतीय खिलाड़ियों की विदेशी लीग में खेलने की अनुमति नहीं देता है। बीसीसीआई के नियमों के अनुसार अगर कोई भी इंडियन प्लेयर विदेशी लीग जैसे सीपीएल या बीबीएल खेलना चाहता है तो उन्हें पहले सभी फॉर्मेट समेत IPL से रिटायरमेंट लेने की घोषणा करनी होगी और कई मौके पर इंडियन खिलाड़ियों को इस नियम के बदलाव करने के लिए आवाज उठाते हुए देखा गया, लेकिन यह अभी तक दिलचस्प देखना होगा कि महेंद्र सिंह धोनी सीएसके के लिए जोहान्सबर्ग में मेंटर की भूमिका के रूप में नजर आ पाते हैं या नहीं। तो दोस्तों आज की जानकारी में बस इतना ही। आपको क्या लगता है, क्या महेंद्र सिंह धोनी को जोहान्सबर्ग सुपर किंग में मेंटर की भूमिका निभानी चाहिए? क्या बीसीसीआई इन्हें परमिशन देनी चाहिए या नहीं? आप अपनी व्यक्तिगत राय हमें नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।